आप सबका स्वागत है Life Science Cafe में और आप देख रहे हो Samajik Vigyan Class 7 की, जिसमें हम नाइन्थ चैप्टर अभी करेंगे। नाइन्थ चैप्टर का नाम है Shitoshan ghas shathalon me jivan। जिन स्थानों पर पेड़ ही मुख्य वनस्पति होते हैं उन्हें वन कहते हैं। ठीक है, जहाँ पे पेड़ ही पेड़ हों वो वन कहते हैं। उसी प्रकार जिस प्रदेश के पादप जीवन में मुख्यतः घास की अधिकता होती है उसे घास स्थल कहते हैं। देखो, जो हमारी पृथ्वी है ना, उस पर लगभग एक चौथाई हिस्सा घास स्थल है। यहाँ पनपने वाले पौधे के प्रकार यहाँ की जलवायु और मिट्टी पर निर्भर करते हैं। सभी तरह के जो कोई भी पृथ्वी पर जगह है वहाँ के पेड़ पौधे वहाँ की जलवायु पर निर्भर करते हैं। वहाँ का रहन सहन भी वहाँ की जलवायु पर निर्भर करता है। फिर घास स्थल के निर्माण में वायु की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, इसलिए आमतौर पर जलवायु के आधार पर विश्व के घास स्थलों को दो मुख्य श्रेणियों में बांटा गया है। अभी तो आपको लग रहा होगा कि जो घास होती है, घास के मैदान होते हैं, वो सिर्फ घास के मैदान होते हैं, लेकिन नहीं, वो भी दो तरह के होते हैं, शीतोष्ण प्रदेश के घास स्थल और उष्णकटिबंधीय प्रदेश के घास स्थल। ठीक है, हमने पहले भी पढ़ा था कि उष्णकटिबंधीय जो प्रदेश होते हैं उनमें बहुत लंबी घास होती है। अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे प्रेयरी। प्रेयरी क्या है? एक घास स्थल है। एक्चुअली जो प्रेयरी है ना, वो उत्तर अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को प्रेयरी कहते हैं, उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को। दूसरा हमने कौन सा पढ़ा था, पढ़ना है उष्णकटिबंधीय। ठीक है, जो शीतोष्ण घास स्थल है, प्रेयरी शब्द जो है ना वो लेटिन भाषा के शब्द प्रिएटा से लिया गया है, जिसका मतलब है सादल। ठीक है, जो प्रेयरी वाला है इसकी जो खूबियां हैं वो देख लेते हैं। ये समतल, मंद ढलान या पहाड़ियों वाले प्रदेश हैं। ठीक है, यहाँ पर पेड़ भी बहुत कम होते हैं और घास अधिक होती है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता कि पेड़ कम ही है। वास्तव में घास का विशाल मैदान है। अधिकांश भागों में प्रेयरी वृक्ष रहित होते हैं, मतलब अधिकांश में पेड़ कम ही होते हैं, लेकिन जो निचले मैदान है ना नदी घाटियों के साथ साथ, वहाँ पर वन भी पाए जाते हैं, मतलब पेड़ भी पाए जाते हैं। दो मीटर तक की ऊंची घास के यहाँ की भूदृश्य की प्रधानता है, मतलब ये घास जो होती है ये दो मीटर तक ऊंची होती है। वास्तव में घास का एक सागर है, समझ रहे हो। प्रेरी कहाँ से कहाँ तक है? पश्चिम में रॉकी पर्वत और पूर्व में ग्रेट लेक से घिरे हुए हैं। देखो, एक साइड से तो पर्वत से घिरे हुए हैं, दूसरी साइड लेक से घिरे हुए हैं। कौन? प्रेरी। उत्तर अमेरिका के मानचित्र देखिए, यहाँ पे जो संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा है ना, उसके कुछ भागों में भी ये फैले हुए हैं। अमेरिका के प्रेरी का अपवाहन मिसिसिपी की सहायक नदियाँ तथा कनाडा के प्रेरी का अपवाहन सास्केचुआन नदी की सहायक सहायक नदियाँ करती हैं। तो सहायक नदियाँ अगर पूछें कि अमेरिका में प्रेरी का का अपवाहन कौन करती है, तो मिसिसिपी की सहायक नदियाँ, और कनाडा में प्रेरी का अपवाहन कौन करता है, तो सास्केचुआन नदी की सहायक नदियाँ। तो इसका ज़रूरी नहीं है कि आप इसको याद करके रखो, लेकिन आपको पता होना चाहिए थोड़ा सा। अब बात करते हैं कि प्रेरी घास के मैदान हैं। देखो, अमेरिकन अमेरिकी मूल निवासी जिसे रेड इंडियन कहा जाता है, तो वो इस प्रेरी घास के मैदान के निवास स्थल रहे हैं। ये किसके निवास स्थल रहे हैं प्रेरी घास के मैदान? जो रेड इंडियन है। रेड इंडियन क्या है? अमेरिका के मूल निवासी। तो इसके अलावा कुछ अन्य जाति आदिवासी भी यहाँ रहे हैं, जैसे अपाची, क्रो, क्री, पानी पौनी के भी निवास स्थल रहे हैं। कौन? प्रेरी के मैदान। ये देखो यहाँ पे प्रेरी आपको दिख रहा है, तो इस नक्शे को एक बार देख लेना। फिर है यहाँ की जलवायु की बात करते हैं। महाद्वीप के मध्य स्थित होने के कारण यहाँ चर, चरम तापमान वाली महाद्वीपीय जलवायु होती है। महाद्वीप के पास है तो यहाँ पे चरम तापमान रहता है। गर्मी की ऋतु में 20 डिग्री सेल्सियस होता है, जबकि जो शीत ऋतु में कनाडा के विनीपेग में तापमान हिमांक से माइनस बीस डिग्री सेल्सियस। तो ये तो याद रह जाएगा आपको कि जो प्रेरी है वहाँ पे 20 से माइनस बीस डिग्री सेल्सियस रहता है, वही गर्मी सर्दी के हिसाब से। ठीक है, तो शीत ऋतु में यह प्रदेश बर्फ़ की एक मोटी परत से ढक जाता है। जब ठंड आती है तो बर्फ़ भी गिरती है यहाँ पे। यहाँ वार्षिक वर्षा सामान्य होती है जो घास के विकास के लिए अनुकूल है। बारिश भी होती है, घास के लिए ज़रूरी भी है। उत्तर दक्षिणी अवरोध की अनुपस्थिति में यहाँ चिनुक नामक एक स्थानीय पवन बहती है। जैसे हर एक जगह पे जो हवा बहती है उसका अलग नाम होता है ना, है ना, तो उसी तरह से यहाँ की जो हवा है उसे चिनुक कहते हैं। चिनुक एक गर्म पवन है, गर्म हवा है ये, जो शीत ऋतु में बहती है और कम समय में ही तापमान बढ़ा देती है। ठीक है, गर्म हवा है, ठंडी ऋतु में बहती है और इससे तापमान बढ़ जाता है। तापमान बढ़ने के कारण बर्फ़ पिघलने लगती है और पशुओं के चरने के लिए चरागाह उपलब्ध हो जाता है। तो क्या होगा, जैसे ही पानी आएगा तो वहाँ पे घास बढ़ जाएगी और वहाँ पे चरा चराने के लिए पशु लेकर आएंगे लोग। अब यहाँ की वनस्पति और प्राणी जात की बात करते हैं। देखो, प्रेरी सामान्यतः पेड़ विहीन होते हैं, मतलब पेड़ नहीं होते। हमने वो बताया था ना कि जहाँ पे नदियाँ हैं वहाँ पे जंगल भी पाए जाते हैं, लेकिन सामान्यतः पेड़ विहीन होते हैं। जहाँ जल उपलब्ध होता है वहाँ शरपत, ऑल्डर, पॉपुलर जैसे पेड़ उगते हैं। पानी जहाँ होगा वहाँ पे ये शरपत जो है विलो, यहाँ इससे जो हमारे क्रिकेटर होते हैं उनके बैट बनते हैं। पचास सेंटीमीटर से भी अधिक वाले प्रदेश कृषि के लिए उपयुक्त होते हैं क्योंकि यहाँ की मिट्टी उपजाऊ होती है। अधिक क्षेत्र यहाँ पे फसल मक्का होती है, जो क्षेत्र में मुख्य फसल है वो मक्का होती है, लेकिन दूसरी फसलें भी जैसे आलू, सोयाबीन, कपास, अल्फा अल्फा भी उगाई जाती है। ठीक है, जिन क्षेत्रों में वर्षा काफ़ी कम और अनिश्चित होती है वहाँ पैदा होने पर छोटी घास नुकीली होती है। बारिश कम होगी तो घास नुकीली हो जाएगी। ये प्रदेश मवेशियों को पालने के लिए उपयुक्त होते हैं। क्लियर हो गया। अब देखो, जो विशाल मवेशी फार्म होते हैं उन्हें रेंच कहते हैं। यहाँ पे रेंच है और उसकी देखभाल करने वाले को काउ बॉय कहते हैं। ये देखो काउ बॉय यहाँ पे एक घोड़े को लेकर खड़ा हुआ है। ठीक है, तो जो फार्म है उसे रेंच कहेंगे, जो जो उसकी देखभाल करते हैं उसे काउ बॉय कहेंगे। देखो बाइसन या अमेरिकी भैंस, ये देखो बाइसन है, ये बहुत ज़रूरी है, बहुत महत्वपूर्ण पशु है यहाँ का। निरंतर शिकार के कारण ये पशु लुप्त हो गए हैं और अब इन्हें सुरक्षित प्रजातियों की श्रेणी में रखा गया है। इन प्रदेशों में पाए जाने वाले जो और जीव हैं जैसे खरगोश है, काय कायोट है, गोफर है और प्रेरी कुत्ता है। अब ये मशीन दिखाई गई है यहाँ पे, कंबाइन एक मशीन है जो बुआई, जुताई, थ्रेसर तीनों काम एक साथ करती है। ये मशीन सबने देखी होगी बच्चों ने, बहुत बार जब ये रोड चलती दिखाई दे जाती है। अब बात करते हैं यहाँ के लोगों की। प्रदेश के लोग परिश्रमी होते हैं, उनको विपुल प्रा, प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग के लिए उन्होंने प्रौद्योगिकी का सफलतापूर्वक विकास किया है। तो लोग कितने हैं, मेहनती हैं ज़्यादा। विश्व के दो सबसे अधिक विकसित देश जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका है, कनाडा है, इनमें ये यह प्रदेश स्थित है। ठीक है, विकसित देशों में ये हैं। कृषि की वैज्ञानिक विधियों जैसे ट्रैक्टर है, हार्वेस्टर है, कंबाइन है, इसके उपयोग से उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा खाद्यान्न उत्पादक बन गया है। तो क्योंकि एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे खाद्यान्न उत्पादक उत्पादन ज़्यादा होता है। गेहूं के अत्यधिक उत्पादन के कारण प्रेरी को विश्व का धान्यागार भी कहते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा गेहूं उगाई जाती है। गेहूं के कारण ही इसे धान्यागार कहते हैं, ये याद रखना। दुग्ध उत्पादन एक अन्य मुख्य प्रमुख उद्योग है। दूध कैसे होगा, क्योंकि वहाँ पे मवेशी पाले जाते हैं, भैंसें पाली जाती हैं, तो वहाँ पे घास भी इतनी ज़्यादा है तो दूध भी ज़्यादा बनता है। डेयरी क्षेत्र ग्रेट लेक से पूर्व में एंटा अटलांटिक तक तट तक फैला हुआ है। देखो, दूध उत्पादन और व्यापार क्षेत्र पर कृषि दोनों खाद्य प्रकरण उद्योग को बढ़ावा दे रहे हैं। तो दूध भी हो रहा है वहाँ पे और व्यापक क्षेत्र पर कृषि भी हो रही है, तो जिससे उद्योग को बढ़ावा मिल रहा है। कोयला और लोहा जैसे खनिज पदार्थ के विशाल भंडार, सड़क, रेल, नहर की समुचित व्यवस्था के कारण इस क्षेत्र में विश्व का सबसे बड़ा औद्योगिक प्रदेश बन गया है। तो प्रेरी वाला जो है ना, वो पूरी तरह से फला फूला क्षेत्र है। ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रेरी में प्रमुख नगर शिकागो, मिनियापोलिस और इंडियानापोलिस, कंसास और डेनवर हैं। कनाडा के प्रेरी के प्रमुख नगर हैं एडमोन एडमोंटन और सैस्काटून, कलगरी और विनीपेग हैं। ये नाम याद कर लेना अगर लगे तो आपको, नहीं तो ज़रूरी नहीं है, आपको एक बार पता चल गया। फिर है दक्षिण अफ्रीका के ब्रिटिश उपनिवेश बनने से पहले ये वेल्ड नाम डच अधिकार अधिवासियों द्वारा दिया गया था। वेल्ड नाम किसने दिया था इसको? डच अधिवासियों ने दिया था। अब हम वेल्ड को पढ़ लेते हैं, ये क्या है। जो हमारा वेल्ड है ना, वो दक्षिण अफ्रीका के Shitoshan ghas स्थल को वेल्ड कहते हैं। वेल्ड क्या है? घास स्थल है दक्षिण अफ्रीका का। वेल्ड 600 मीटर से 1100 मीटर तक की विभिन्न ऊंचाई वाले उर्मिल पठार होते हैं। वेल्ड एक्चुअल में क्या है? उर्मिल पठार है, जिनकी ऊंचाई 600 से 1100 मीटर होती है। यह ड्रैकेसबर्ग पर्वतों से घिरा हुआ है। इसके पश्चिम में कालाहारी रेगिस्तान स्थित है। इसके उत्तर पूर्व में उच्च वेल्ड स्थित है, जिसकी ऊंचाई स्थानों पर 1600 मीटर से भी अधिक होती है। देखो, अफ्रीका का मानचित्र आपने देखना है और वेल्ड से घिरे क्षेत्रों के नाम बताने हैं।
ऑरेंज ऑरेंज और लिम्पोपो नदी की सहायक नदियाँ इस प्रदेश को सींचती हैं। तो ये दो सहायक नदियाँ हैं। किसी न किसी प्रकार की घास पृथ्वी की धरातल पर लगभग सभी जगह पाई जाती है। तो आपके एरिया में भी कोई घास होगी, उन स्थानों के नाम बताइए जहाँ आपने घास को उगता है, जैसे कि लॉन में, क्रिकेट के मैदान में, पार्श्व मार्ग की दरारों में, इस तरह से। तो आपको ये बताना है जिससे आपकी खुद की भी नॉलेज बढ़ेगी। जो वेल्ड है ना, दक्षिण गोलार्ध में स्थित है। वेल्ड में ग्रीष्म ऋतु होती है तो उस समय प्रेरी में कौन सी ऋतु होगी ये बताना है आपने, सोच के बताना है, ठीक है। जलवायु जैसे यहाँ की देख लेते हैं वेल्ड की कैसी होती है। हिंद महासागर के प्रभाव के कारण <coughs> सॉरी हिंद महासागर के प्रभाव के कारण जो वेल्ड की जलवायु होती है ना, वो नम होती है, नमी वाली होती है। शीत ऋतु में ठंडी एवं शुष्क होती है। जो शीत ऋतु होती है उसके दौरान टेम्परेचर पाँच से दस डिग्री सेल्सियस के बीच में रहता है। जुलाई सबसे अधिक ठंडा महीना होता है और ग्रीष्म ऋतु अल्पकालीन और गर्म होता है। ग्रीष्म ग्रीष्म ऋतु में जोहान्सबर्ग का तापमान लगभग 20 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जाता है, ठीक है। तो 20 डिग्री का तापमान यहाँ पे मिलेगा आपको। तो वेल्ड क्षेत्र में वर्षा नवंबर से फरवरी के बीच ग्रीष्मकालीन महीनों में होती है। कब होती है? नवंबर से फरवरी के बीच में। यह वेल्ड के तटों पर गर्म महासागरीय जलधारा प्रवाहित होने के कारण होती है। यदि शीत ऋतु में जून से अगस्त तक के महीनों में वर्षा कम होती है तो ये क्षेत्र सूखाग्रस्त हो जाता है, ठीक है। सूखा कब पड़ता है? जब यहाँ पे बारिश कम होगी। यहाँ के वनस्पति और प्राणी जात देख लेते हैं। यहाँ वनस्पति विरल है, अधिकतर स्थल घास से ढके हुए हैं। पता है आपको घास होती है, लाल घास वेल्ड की झाड़ियों से झाड़ियों में पैदा होती है। बबूल और मारोला ऊंचे हुए वेल्ड में उगते देखे गए हैं। क्या क्या? बबूल और मारोला। प्रमुख जानवर जो यहाँ के हैं वो है शेर, तेंदुआ, चीता और कुड्डू। तेंदुआ ये देख सकते हो आप। अब यहाँ के निवासियों की बात कर लेते हैं। वेल्ड पशुपालन और खनन के लिए प्रसिद्ध है। वेल्ड की मिट्टी उपजाऊ नहीं होती, ये याद रखना है आपने। यहाँ की मिट्टी उपजाऊ नहीं होती, पर जहाँ उपजाऊ होती है वहाँ फसल भी उगाई जाती है, जैसे मक्का, गेहूँ, ज्वार, अखरोट, आलू की फसलें होती हैं। तंबाकू, गन्ना, कपास जैसी नकदी फसलें भी यहाँ उगाई जाती है। भेड़ पालना यहाँ के लोगों का मुख्य व्यवसाय है। भेड़ मुख्यतः ऊन के लिए पाली जाती है तथा इसे वेल्ड में ऊनी उद्योग विकसित हो गया है। तो भेड़ें पालेंगे, ऊन निकालेंगे तो ऊनी उद्योग तो विकसित होगा ना। मेरिनो भेड़ एक लोकप्रिय प्रजाति है, तो यहाँ की भेड़ एक है मेरिनो। दुग्ध उत्पादन यहाँ का दूसरा महत्वपूर्ण व्यवसाय है। पशुपालन गर्म और नम प्रदेश में किया जाता है और मक्खन, चीज़ जैसे दुग्ध पदार्थों का उत्पादन घरेलू उपयोग और निर्यात के लिए किया जाता है। तो इतने सारे काम हो रहे हैं इनकी भेड़ों से।
वेल्ड में खनिजों की प्रचुर भंडार है, ठीक है। जिन स्थानों पर लोहा और कोयला उपलब्ध है वहाँ लोहा एवं इस्पात उद्योग विकसित हो गया है। लोहा और कोयला तो है ही। सोना और हीरे का खनन इस प्रदेश के लोगों का मुख्य व्यवसाय है। देखो कितने अमीर हैं ये लोग, यहाँ पे सोना और हीरा भी मिलता है। जोहान्सबर्ग को विश्व की स्वर्ण राजधानी भी कहा जाता है। तो ये देखो जोहान्सबर्ग कहाँ है और इस क्या कहा जाता है, विश्व की स्वर्ण राजधानी। किम्बरले हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। हीरा और सोने की खनन के कारण दक्षिण अफ्रीका और ब्रिटेन के बीच व्यापारिक संबंध स्थापित हुए हैं और धीरे धीरे दक्षिण अफ्रीका ब्रिटेन का उपनिवेश बन गया है। यह यह प्रचुर खनिज संपदा वाले प्रदेश में आयात की सुविकसित व्यवस्था है। तो मतलब यहाँ पे आने जाने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से आ जा सकते हो। ये है किम्बरले की हीरे की खान, देखो कितनी अच्छी खान है, आप इसे देख लो, जाओगे नहीं पता नहीं, कभी मौका मिले तो ज़रूर देख के आना। ये था हमारा नाइन्थ चैप्टर, इसे देखने के लिए शुक्रिया। और सारे चैप्टर हमारे होने वाले, लास्ट बचा हुआ है शायद टेंथ वाला चैप्टर। और मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर देना। इसके साथ ही हम इस पूरी बुक में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको करने वाले हैं। स्पीड को बढ़ाकर थोड़ा सा देखा करो ताकि आपका टाइम बच जाए। लाइक ज़रूर कर दिया करो और शेयर भी कर दिया करो। Thank you once again.